बहुत अच्छी वीडियो बनाती हैं आप।
Thank you.
मैं आपकी सारी वीडियो लाइक करता हूँ।
Thank you.
वैसे रहती कहाँ हैं आप?
रील्स पर।
सुनो जी, आपको पता है, जब मैं कॉलेज में पढ़ती थी ना तो एक लड़का मेरे ऊपर बहुत मारता था।
बस, अबे साड़ी जब मैं कॉलेज में पढ़ता था ना तो एक बार चार चार लड़कियाँ एक साथ मेरे ऊपर मर गई थी।
अच्छा जी, आप इतने हैंडसम हो।
अबे हैंडसम वैंडसम कुछ नहीं है भैया, ऐसा हुआ हम सब रोड से जा रहे थे, एक ट्रक ने इतनी जोरदार टक्कर मारी कि पहले मैं गिरा, उसके बाद चार लड़कियाँ आकर मेरे ऊपर फत फत करके गिरी और वो चारों मर गई। तभी तो हो गया ना कि सारी की सारी मरी तो मेरे ऊपर ना। अरे यार लक्ष्मी, मैं मार्केट जा रहा हूँ, अगर तेरे लिए कुछ सामान लेकर आना है तो बता दे, मैं वहाँ से लेते आऊँगा।
आप जा रहे हो तो मेरे लिए बालों में लगाने वाली मेहंदी ले आना।
कौन से कलर की मेहंदी लानी है?
रंडी कलर की।
अबे वो रंडी कलर नहीं, बरगंडी कलर होता है साड़ी। तेरे को सत्तर बार मैंने बोल दिया, जब तेरे को इंग्लिश में बोलना नहीं आता है तो मत बोला कर। देख लियो साड़ी, तेरी इसी अंग्रेज़ी की वजह से ना किसी दिन मोहल्ले में तहलका मच जाएगा। पिलवाएगी साड़ी तू मेरे को भी।
भाई दुनिया का सबसे अच्छा सिंगर कौन है?
दुनिया का सबसे अच्छा सिंगर मच्छर है।
वो क्यों?
क्योंकि उसका गाना किसी को पसंद आए या ना आए, ताली तो बजानी पड़ती है।
एक बात बता, तेरी उम्र कितनी है?
मैं नहीं बताऊँगी।
यार नहीं तो बिल्कुल आंटी जैसी लगती है।
हैं, मेरी उम्र अट्ठारह साल है।
देखा दोस्तों, कोई लड़की अगर आपको उम्र ना बताए ना और उसकी उम्र आप जानना चाहते हो तो उसको तुरंत आंटी बोल दो, तुरंत अपनी उम्र।
वे यार एक बात बता, साली और बीबी में क्या अंतर होता है?
देखो भैया, साली ब्यूटी होती है तो बीवी ड्यूटी, साली पेंशन की तरह होती है और बीवी टेंशन की तरह। साली होती है फ्रेश केक तो बीवी होती है अर्थक्वेक यानी भूकंप।
बेबी
हाँ?
इस दुनिया में सबसे अच्छा पालतू जानवर कौन सा है? अरे मुझे क्यों देख रही हो?
क्योंकि तुम ही हो।
यार मेरी गर्लफ्रेंड का जन्मदिन है ना, उसके लिए कोई बढ़िया सा गिफ्ट बता यार।
अच्छा, कितने रुपए तक चाहिए?
अबे पैसों की टेंशन मत ले, मेरी जेब में जितने पैसे हैं ना सारे खर्च कर दूँगा।
अच्छा, तेरी जेब में कितने रुपए हैं?
बीस रुपए। आखिर उसके लिए नहीं खर्च करूँगा तो किसके लिए करूँगा?
सुनो जी, एक बात बताओ, बीवियों में ज़्यादा हिम्मत होती है या पतियों में?
अबे बीवियों में ज़्यादा हिम्मत होती है।
वो कैसे?
अबे देख, बीवियाँ अपने पति का शर्ट, टी शर्ट, लुंगी, जीन्स, कुर्ता सब कुछ पहन लेती हैं, लेकिन भैया पति की हिम्मत नहीं है कि उनकी साड़ी, सलवार या कुर्ता पहन सके।
अबे यार, मैंने सुना है तेरी नई गर्लफ्रेंड बहुत सुंदर है, उसके बारे में कुछ बता ना।
अपनी नई गर्लफ्रेंड के बारे में ले सुन। माँगता हूँ तो देती नहीं है जवाब मेरी बात का, और देती है तो खड़ा हो जाता है रोम रोम जज्बात का। मुँह में लेना उसे पसंद नहीं एक भी कतरा शराब का, और वो बोलती है मुझसे धीरे से डालो बालों में फूल गुलाब का। वो सोती रही मैं करता रहा इंतज़ार उसके जवाब का, अभी उसके हाथ में रखा ही था कि उसने ज़ोर से पकड़ लिया गुलदस्ता गुलाब का। उसने कहा पीछे से नहीं आगे से करो दीदार मेरे हुस्न सबाब का। उसने कहा बड़ा मज़ा आता है जब अंदर जाता है कानों में एक एक लफ्ज तेरे प्यार का।
एक बात बताओ, जब बीवी नई नई होती है तब पति बहुत प्यार करता है, उसके बाद क्यों नहीं करता?
अरे मेरी जान, जब ढोल नया नया होता है ना उसको बजाने में तभी मज़ा आता है, जब ढोल पुराना होकर फट जाता है ना तो उसको कोई नहीं बजाता और ना मज़ा आता है बजाने में, समझी? अबे यार एक बात बता, तू इतनी खूबसूरत नौजवान औरत है, तूने इतने बूढ़े आदमी से क्यों शादी कर ली?
इसके दो कारण हैं।
कौन कौन से?
पहला उसकी इनकम और दूसरा उसके दिन कम।
पार्लर जाने वाली महिलाओं पर उंगली उठाने वाले लोग, तो आपको मैं बता दूँ कि अच्छी और खूबसूरत गाड़ियाँ ही सर्विस सेंटर जाती हैं। पुरानी और खटारा गाड़ियाँ लोग घर पर ही बाल्टी मग्गे से धो लेते हैं।
अगर पार्टी में इधर उधर देखा ना तो तुम्हारी टांगे तोड़ दूँगी मैं।
आँखों को फोड़ो ना, टांगों का क्या कसूर है?
मैडम आप प्लीज़ मुझे मेरे नाम से बुलाएँ।
अच्छा, क्या नाम है तुम्हारा?
प्राणनाथ।
ये नाम रहने दो, घर पे तुम्हें किस नाम से बुलाते हैं?
बालम।
छोड़ो ये सब, अपना सरनेम बताओ।
मैडम स्वामी।